में गलती गलत काम की थी। हम जब रूम पे जाते थे ना तो रात को हेडमास्टर है ना आता थे रूम पर।
हाँ, हेड मास्टर आता था, मम्मी को लेने भी आता था सुबह में और और वही शाम में छोड़ने भी आता था।
यानी बारह साल आप दोनों का रहन सहन सब सही रहा, लेकिन टीचर बनने के तीन चार महीने के भीतर ही सब मतलब खेला हो गया।
हाँ, तेरह साल लगभग सीखा। हाँ।
स्कूल के प्रिंसिपल है, उन्हीं के साथ उनका अवैध संबंध, कैसे आप मान सकते हैं इस चीज को? उस महिला के साथ संबंध बना रहे हैं या फिर उनके कांटेक्ट में है, वो शादीशुदा है,
जी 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 जी। हाँ, वो शादीशुदा है। मुझे हेडमास्टर द्वारा जान से मार देने की धमकी मिली। अपना कुछ ज़मीन भी बेचना पड़ा तो बेच के दोनों आदमी ट्रेनिंग।
जमीन भी बेचे थे।
हाँ, ज़मीन भी बेचे थे। बेटी पढ़ाओ बहू मत पढ़ाओ। तो कौन पति चाहेगा हम अपनी पत्नी को जो है से अपना पैसा लगा के पढ़ाऊँ लिखाऊँ और किसी गैर मर्द के साथ रहे।
अलोक मौर्य और ज्योति मौर्या की कहानी आप लोगों ने सुनी होगी, किस प्रकार से अलोक मौर्या नौकरी करते हुए, एक चपरासी की नौकरी करते हुए और पढ़ाई लिखाई अपनी पत्नी को करा करके उसके बाद से जब अपनी पत्नी को एसडीएम बना देते हैं, उसके बाद से एसडीएम साहिबा यानी ज्योति मौर्या अपने पति को ही जो है कि दहेज का प्रतोल, प्रलोभन दे करके जो है कि उन पर मुकदमा कर देती हैं और जो है कि तलाक की अर्जी डाल देती हैं। और ये मामला जो है कि पूरे देश में जो है कि काफी चर्चा का विषय बना हुआ है। अब ये मामला जो है कि खत्म ही नहीं हुआ है, तब तक बिहार के वैशाली जिले से एक और नया मामला निकल के सामने आ चुका है। मैं आपको बता दूं कि ये जो बगल में आ, आ, मतलब जेंट्स दिखाई दे रहे हैं, इनकी शादी 2010 में हुई थी और जिस लड़की के साथ शादी हुई थी उसका नाम है सरिता कुमारी। और उसके बाद से 2023 में उनको जो है कि टीचर बनाया, यानी जब उनका शादी हुआ था तब वो एक आम नागरिक थी, आम इंसान थी, वो मैट्रिक तक की पढ़ाई की थी और मैट्रिक तक की पढ़ाई के बाद जो अपर जो भी एजुकेशन होता है वो सारा एजुकेशन उनके पति जो है कि उस महिला को दिलाए। उसके बाद से जब वो टीचर बन गई तो टीचर बनने के बाद जिस स्कूल में पढ़ाने जाती थी उस स्कूल के प्रिंसिपल के साथ उनका अवैध संबंध बनने लगा और धीरे धीरे एक ऐसा समय आ गया कि अपने परिवार को छोड़ करके, अपने दोनों बच्चों को छोड़ करके, अपने पति को छोड़ करके उस टीचर के संग जो है कि वो फरार हो चुकी हैं। अभी वो कहाँ है, किस हालात में है, किसी को पता नहीं है। बेचारे परिवार के लोग काफी ज्यादा परेशान हैं। इनसे कुछ बात करेंगे। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम चंदन कुमार हुआ।
आ, कि, कब शादी हुआ था आपका?
मेरा शादी 2010 में हुई थी।
आ, शादी लव मैरिज हुआ था, अरेंज मैरिज हुआ?
लव मैरिज था।
लव मैरिज था, तो उस समय कोई दिक्कत नहीं था शादी?
उस समय कोई दिक्कत नहीं था।
अचानक ऐसा क्या हो गया आप दोनों के बीच में कि आपकी पत्नी आपसे अलग हो गई?
वो जो है से अचानक जैसे मैंने 2010 में वो मेरा शादी हुआ, उसके बाद मैंने उनका अपना पर, रह के पढ़ाया और पढ़ा खुद।
हम्म
उसके बाद मैंने टीचर ट्रेनिंग दोनों आदमी किए, उसके बाद कंपटीशन के दोनों आदमी तैयारी किए।
हम्म
उसके बाद उनका टी ई टी बिहार जो है से निकल गई। उसके बाद जो है सो जोरपुरा में जो है सो योगदान दी, पटोरी प्रखंड के जोरपुरा पंचायत में जो है योगदान दी। उसके बाद जो है सो उसका रहन सहन चेंज होते गया। उसके बाद जो है हमसे दूरी बन गई और दुर्गा पूजा से होना पता है।
तो यानी बारह साल आप दोनों का रहन सहन सब सही रहा, लेकिन टीचर बनने के तीन चार महीने के भीतर ही सब मतलब खेला हो गया।
हाँ, तेरह साल लगभग सीखा। हाँ, जैसे फरवरी में ज्वाइनिंग की, तेईस फरवरी को ज्वाइनिंग की 2022 में, और जैसे अगस्त में, सितंबर में बात खत्म। यहाँ से न पता है तो बातें ख़त्म ना समझिए।
अच्छा, घर से बता के गई थी या बिन बताए चली गई?
नहीं, बिन बताई है हमको।
बिन बताए।
हाँ, मुझे कुछ नहीं मालूम है कहाँ है क्या है।
एक बात बताइए, आप जैसे आरोप लगा रहे हैं कि जो स्कूल के प्रिंसिपल है उन्हीं के साथ उनका अवैध संबंध, कैसे आप मान सकते हैं इस चीज को?
बच्चे के माध्यम से मुझे जानकारी मिला। मेरा बच्चा जो है से आठ साल का है, वो वैभव कुमार, वो जब वहाँ मैडम जो है से चार महीना मेरे साथ अप डाउन की घर से, घर से मेरे आठ किलोमीटर हट के स्कूल है, उसके बाद वहाँ रूम ले ली, जो जहाँ हेड मास्टर का घर है उसी के पास रूम ले ली। उसके बाद बच्चे मेरा वैभव कुमार उसको साथ में कुछ दिन रखी, तो बच्चे के माध्यम से मुझे जानकारी मिली। और पिछले गर्मी छुट्टी में मेरी बच्ची हॉस्टल समस्तीपुर में रहती थी, उसमें उससे वहाँ से लाए, पच्चीस दिन का मेरी बच्ची का छुट्टी था, उसमें जो है आठ दिन माँ के साथ रही। उसके बाद सारा हरकत माँ की देखी तो वो हमको बच्ची बताई। उसके बाद बच्ची को बहुत पिटाई वगैरह करने लगी, तो बच्ची मेरे ही साथ आ आके रहने लगी गांव में। वो जो गर्मी हाँ, बच्ची वही है।
ये बच्ची वही है? बाबू, आप किस क्लास में पढ़ते हो?
फोर।
आपका उम्र कितना होगा?
ट्वेल्व ईयर।
यानी बारह साल के आपका उम्र है और चार क्लास में पढ़ते हो। कहाँ रह के पढ़ाई करते हो आप?
पहले समस्तीपुर पढ़ते थे, फिर अभी कौआ चौक पढ़ते हैं, जब पटोरी।
अच्छा, एक बात बताओ, जब छुट्टी में मम्मी के पास आप गए थे तो मम्मी के पास कितना दिनों तक रहे थे?
आठ दिन रहे थे।
आ, स्कूल का छुट्टी कितना दिनों का था?
तीस दिन का था।
तो मम्मी के पास बाईस दिन आप कहाँ रहे थे उसके बाद?
ये घर पे रहे थे।
पापा के पास?
हाँ, पापा के पास।
तो मम्मी के पास क्यों नहीं रहे?
क्योंकि मम्मी बोली क्या जिसको कम घुमाने ले जाइए, वो वो करते करते मम्मी बोली क्या तुम घर चले जाओ, उसी के लिए हमको घर भेजवा दी।
तो जब आठ दिन अपने मम्मी के साथ रही तो उनका रहन सहन कोई आता जाता था रूम पे?
हाँ, हेड मास्टर आता था, मम्मी को लेने भी आता था सुबह में, और और वही शाम में छोड़ने भी आता था, और फिर साढ़े चार बजे रूम पे आता था और मम्मी को घुमाने और ले जाता था।
तो जब मम्मी उसके साथ जाती थी तो आप पूछती थी कि मम्मी से, मम्मी तुम कहाँ जा रही हो?
नहीं नहीं, कुछ भी बोलते थे मेरी हमको बहुत मम्मी मारती थी।
मतलब डांटने लगती, मारने लगती थी, तो इसी डर से आप पूछते नहीं?
हाँ हाँ, उस नहीं, कुछ नहीं पूछते थे। और मम्मी जब मार्केट चली जाती थी ना तो हमको नहीं पता था मम्मी जो मोबाइल में रिकॉर्डिंग का सिस्टम लगाई हुई हो, और हमको हम लोग को मोबाइल देखने के लिए दे देती थी ना, तो हम लोग पापा को फ़ोन करके बताते थे ना, मम्मी हम लोग का रिकॉर्डिंग सुन के हम लोग को बहुत मारती थी।
अच्छा, यानी मम्मी जब जाती थी तो वो बात पापा से बताते थे तो वो सुन के मारती थी।
हाँ, रिकॉर्डिंग का सिस्टम लगाई हुई, हमको नहीं ना पता है जो रिकॉर्डिंग का सिस्टम लगा हुआ है, उसी के लिए हम जब भी बोल पापा को फ़ोन करके ये सब बात बोलते थे ना, तो हम लोग को मम्मी बहुत मारती थी।
बताइए, मासूम बच्ची अपने मम्मी का सारा हरकत देखी है। क्या नाम है बाबू आपका?
वैभव।
वैभव। कितना उम्र है आपका?
एट।
एट ईयर्स, आठ साल के हो ना। किस क्लास में पढ़ते हो आप?
यूकेजी।
यूकेजी में पढ़ते हो। अच्छा ये बताओ, आपकी मम्मी क्या करती हैं? टीचर है ना?
हाँ।
तो टीचर हैं तो आप मम्मी के स्कूल में पढ़ने जाते थे?
हाँ, पहले जाते थे,
बाद में नहीं जाते, छोड़ दिए। क्यों छोड़ दिए?
मन नहीं लगता था वहाँ।
मन नहीं लगता था। मम्मी के साथ रहना है कि पापा के साथ रहना है?
पापा।
कि मम्मी के साथ क्यों नहीं रहना?
मम्मी गलती गलत काम की थी।
मम्मी गलत कर रही है ना? पापा गलत नहीं कर रहे हैं? पापा सही है आपके?
हाँ।
मम्मी गलत है।
हाँ।
मम्मी ऐसा क्या गलती करें, कुछ पता है आपको?
हम जब रूम पे जाते थे ना तो रात को हेडमास्टर है ना आता थे रूम पर।
अच्छा, मम्मी के साथ आप रूम पे रहते थे तो हेडमास्टर रूम पे आते थे?
हाँ।
आप देखे थे?
हाँ।
मतलब खुद से देखे थे कि हाँ हेडमास्टर आते थे?
हाँ।
जिस स्कूल में पढ़ते थे उसी स्कूल के हेडमास्टर थे?
हाँ।
देखिए ये कहते हैं कि बच्चे भगवान का रूप होते हैं, वो कभी झूठ नहीं बोलते हैं, जो भी उनके जुबान पे आता है वो सत्य होता है और ये बच्चे बिल्कुल भगवान के ही रूप है और जो भी बता रहे हैं सत्य ही बता रहे हैं। ये बताइए, आप वैशाली जिला के रहने वाले, आपके पत्नी का जो नियोजन हुआ था वो समस्तीपुर जिला में, कितना डिस्टेंस है स्कूल का यहाँ से?
हाँ सम यहाँ से आठ किलोमीटर की दूरी है पटोरी।
तो आठ किलोमीटर की दूरी में ऐसी क्या मजबूरी आन पड़ी कि वो रूम लेने के लिए तैयार हो गई? क्या आप लेकर आने में और लेकर जाने में असमर्थ थे?
नहीं, मैं लेके जाता था और लेके आते थे।
तो फिर ऐसी क्या मजबूरी आन पड़ी?
वो जो है घर में नौटंकी कर दीजिए, ऐसे अथी हमको हरासमेंट हो जाता है, आने जाने में दिक्कत होती है, हमको वहीं रूम लेना है, वो अपना मन से वहाँ रूम ले ली उसी राहुल राम के ही गाँव में। उसके बाद जो है एक बच्चे के कुछ दिन रखा, उसके बाद जैसे बच्चे से बच्चे से और हमसे दूरी बनाते चली गई। उसके बाद जो है दुर्गा पूजा से न पता है।
राहुल राम जो उस महिला के साथ संबंध बना रहे हैं या फिर उनके कांटेक्ट में है, वो शादीशुदा हैं?
जी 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 जी। हाँ, वो शादीशुदा है।
ये भी आप कंफर्म कर चुके हैं?
हाँ, कंफर्म कर, कर मेरे पास।
तो वो उसी गांव के रहने वाले जिस गांव में स्कूल है वो नियर बाई में?
वही वही के बगल के, हाँ, नियर बाई में एक किलोमीटर हट के उन, उनका घर है और रूम भी मैडम का एक किलोमीटर हट कर था राहुल के घर से।
तो आप क्या, जैसे मान लीजिए कि बिन बताए वो अभी कहाँ रह रही हैं, आपको पता है?
मुझे कोई संज्ञान नहीं, कुछ मुझे कोई जानकारी नहीं है, कोई कांटेक्ट नहीं है।
कोई कांटेक्ट भी नहीं आ, इसमें मतलब आ, मान लीजिए कि अब आ, आपके और आपके पत्नी का जो विवाद है ये आप दोनों तक समझ में आते हैं, लेकिन लाइफ तो दोनों बच्चों का बर्बाद हो रहा है ना।
हाँ, तो बच्चे को तो मैं अपने स्तर से पढ़ा ही रहा हूँ। मैं तो मैडम गई कहीं खुश रहे, यही मेरा ये था। उसके बाद जैसे मैंने विभागीय कार्रवाई की है तो मेरे मुझे हेडमास्टर द्वारा जान से मार देने की धमकी मिली।
अच्छा।
हाँ, जो एक तारीख के संध्या पौने आठ बजे हेडमास्टर साहब ने तीन आदमी से आए, हालांकि वो, वो जानते हैं कि इसके घर में तो कोई है नहीं, यही ऐसे दो बच्चा है और चंदन जी खुद हैं। तो उन्हें ऐसे शाम के मैंने गेट में ताला मारने के लिए गए, मैं और मेरा लड़का छोटा वाला।
हम्म। हम्म।
तो जैसे आया तीन तीन आदमी से, एक, एक गाड़ी पे ही था, दो राहुल राम और एक और था, कंधा पे गमछा रख रख चुका था। वो बोला कि जो भी आवेदन डी ओ बी ओ और जहाँ भी दिया हो मुख्यमंत्री या जहाँ भी वो, वो उठा लो, नहीं तो ऑल फैमिली को गोली से मार के सुला दूंगा।
धमकी दिया जा रहा है आपको।
हाँ, धमकी दिया गया। उसके बाद मैंने जो है सो दो तारीख के डेट में थाना प्रभारी जंदाहा को मैंने आवेदन दिया कि मुझे जो है से इस तरह की धमकी मिला गया है। तो थाना प्रभारी ये संज्ञान नहीं लिए। हम बोले जांच कहीं एफ आई आर लीजिए, आप अब जांचिए, इंक्वायरी कीजिए, क्या सच है क्या क्या गलत है। उसके बाद से थाना प्रभारी आठ दिन मुझे दौड़ा है। उसके बाद कल आप ही के मीडिया वाले के थ्रू जो है से आठ दस मीडिया वाले थाना पे गए, उसके बाद जो है से एफ आई आर दर्ज किया गया है।
मतलब मीडिया के बदौलत एफआईआर दर्ज हुआ है, उसके पहले कोई नहीं सुन रहा था।
हाँ, मीडिया के बदौलत एफ I नहीं, आठ दिन से कोई संज्ञान नहीं लिया गया। कल जो है से आठ तारीख के डेट में जो है, जो है सो लिया गया।
अच्छा, एक बात बताइए, आप क्या करते हैं?
हम जो है से एक पहले जो है से मैं कुछ दिन मुंबई में काम किया, उसके बाद खेती बाड़ी किया, उसके बाद 2018 में वो छोटा सा स्कूल जो है चला रहे हैं।
प्राइवेट स्कूल अपना चला रहे हैं।
हाँ, प्राइवेट स्कूल चला रहे हैं।
अच्छा, आप जो पत्नी को अपना पढ़ाए तो जब आई थी तो उनका क्वालिफिकेशन क्या था यार?
मैट्रिक पास थी,
उसके बाद से सारा पढ़ाई लिखाई कहाँ से पैसा का व्यवस्था किया था?
मैंने खुद करवाया। पैसा जो है खेती बाड़ी किया, कुछ मजदूरी करके जहाँ तहाँ से व्यवस्था करके दोस्त महीन से लेकर ट्रेनिंग भी कर, ट्रेनिंग भी करवाए, अपना कुछ ज़मीन भी बेचना पड़ा तो बेच के दोनों आदमी ट्रेनिंग, हाँ ज़मीन भी बेचे थे।
जहाँ तहाँ से व्यवस्था किया, जमीन भी बेचे थे, और इतना कुछ करने के बाद वो पत्नी जो है आपको धोखा दे के चली गई।
हाँ, धोखा दे के चली गई।
तो आपको क्या लगता है कि आजकल की जो महिलाएं हैं उन लोगों को पढ़ाना लिखाना बिल्कुल नहीं चाहिए?
नहीं, बेटी पढ़ाओ बहू मत पढ़ाओ।
अच्छा, एक और चीज है ना, मान लीजिए आपकी पत्नी ने ऐसा गलत किया तो जरूरी थोड़ी है कि दुनिया की सारी महिलाएं ऐसा गलत हो सकती।
मर्द जो है जो जो नेचर है, जो अभी सामने दो मीटर मिला, मिला है, वो है चाहे है ज्योतिया मौर्या चाहे जो ये है, ऐसे में कौन पति चाहेगा हम अपनी पत्नी को जो है से अपना पैसा लगा के पढ़ाऊँ लिखाऊँ और किसी गैर मर्द के साथ रहे?
ज्योति मौर्य वाला एक,
कौन मर्द चाहेगा, कौन पति चाहेगा?
अब तो ये भी हो सकता है कि आपकी पत्नी टीचर बन गई हैं और आप एक मजदूर हैं, तो टीचर और मजदूर एक साथ रहेंगे तो उनको आ, मतलब गिल्टी फील होता होगा,
हाँ हाँ हाँ, वही बात है कि जैसे ये तो एक मजदूर है, शर्म आती होगी कि किस तरह हम इसके साथ रहें, यही बात है।
शर्म आती होगी। देखिए, मैं आपको बता दूं कि जब तक पढ़ी लिखी नहीं थी, जब तक उस पद पे नहीं थी, तब तक सब कुछ ठीक ठाक था, पैसा देते थे, अच्छे से रहती थी, सब कुछ ठीक ठाक था। लेकिन जैसे ही वो पद पे गई, जैसे ही टीचर बन गई, किस प्रकार से अपने परिवार को धोखा दे करके और किस प्रकार से अपने परिवार को चौपट करके चली गई, बताइए। दोनों बच्चों का, ये आठ साल का बच्चा है, ये बारह साल के बच्चे, दोनों बच्चों का किस प्रकार से भविष्य बर्बाद हो रहा है। बाबू, आपको मम्मी के साथ रहना है कि पापा के साथ रहना?
पापा के साथ।
तो मान लीजिए मम्मी आपके साथ गलत करके, आपके परिवार के साथ गलत करके चली गई, आपके पापा आपके साथ कोई ना गलत नहीं करते?
नहीं।
आपके पापा बहुत अच्छे हैं।
हाँ, बहुत अच्छे।
अगर मम्मी आकर बोले कि नहीं हमको रहना तो रखिएगा कि नहीं?
नहीं, नहीं रखेंगे।
नहीं रखना है।
नहीं।
तो आपका पढ़ाई लिखाई का खर्चा कौन उठाता है?
पापा।
पापा, सब कुछ पापा करते हैं शुरू से ही।
हाँ। हाँ, शुरू से ही।
देखिए, बेचारी ये बच्ची जो है मासूम है और बिल्कुल जो भी जबान पे आ रहा है बिल्कुल सत्य ही आ रहा है और काफ़ी क्रोध है, काफ़ी जो है कि अटूट जो है कि गुस्सा है उस महिला के प्रति। सभी लोगों को यही लग रहा है कि महिला ने जो भी किया बिल्कुल गलत किया, ऐसा नहीं करना चाहिए था। और इस प्रकार से जो है कि किस प्रकार से सोशल मीडिया पे गाना भी वायरल हो रहा है कि बबनी का लागल बा शहर के हवा औरी पढ़ावा, कहनी के गाँव में नमुआ लिखावा औरी पढ़ावा। कैसे अपनी पत्नी को लोग बाहर पढ़ने के लिए भेज रहे हैं, जैसे ही नौकरी मिल रहा है अपने पति को ही धोखा दे करके छोड़ दे रही हैं लोग। हम चाहेंगे कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि प्रशासन के पास तक ये वीडियो जाए और प्रशासन के नज़र में जब तक ये वीडियो नहीं आएगा तब तक उस महिला पे कार्रवाई नहीं होगा। और जहां तक हमको जानकारी मिला है कि वो महिला अभी स्कूल में नहीं जा रही है पढ़ाने के लिए और स्कूल का जो भी अटेंडेंस है वो प्रिंसिपल उस महिला का अटेंडेंस बना रहे हैं और इसका भी जांच पड़ताल किया जाएगा तो आने वाले समय में हो सकता है कि उस महिला का जो नौकरी है उससे बर्खास्त किया जाए, क्योंकि इस प्रकार की महिलाओं को समाज में आईना दिखाना बहुत जरूरी हो जाता है, क्योंकि अपने परिवार को किस प्रकार से बर्बाद करके चली गई। आप लोग वीडियो को शेयर करिए और कोई भी सुझाव हो तो वीडियो को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। बहुत बहुत धन्यवाद।